हलो स्टूडेंट्स यह सी लेंग्विज का चैप्टर 12 है जिसमें हमें दो नंबर्स को एड़ करने का प्रोग्राम सी लेंग्विज में बनानी है बड़ा ही easy है आप समझें X नाम के variable में 10 y नाम के variable में 6 दोनों variable में integer type का data है इसलिए दोनों variable के पहले integer data type का यूज किया गया है अब अगला variable z के नाम से और इसमें मैं x और y के addition को रख दूँगा क्या होगा x और y add हो जाएका add होने के बाद ये क्या result देगा 16 तो 16 कैसे number है integer number तो इसलिए z में जब 16 store होगा तो z वाले variable का भी data type int होना चाहिए answer आपका किस variable में मौझूद है z में आप एक काम करो variable में value assign करने के बाद आप clear screen method को यानि की function को call कर लो तो ध्यान डखना है पहले variable का शारा काम होगा उसके बाद आपको clear screen का use करना है अब output screen पे किसे print करनी है z को तो क्या आप z actually लिखोगे तो z print होगा नहीं z एक variable है ये आपको printf को बताना होगा कैसे बताओगे simply z का format specifier यूज करके ये format specifier क्या होगा z के data type के बादे में आपके printf को बताएगा पॉसंडी format specifier किस data type का होता है int का तो आप देखो z को printf की माध्य हम से print कर रहे हैं तो z एक variable है variable का data type बताने के लिए हमने z से पहले dual quote में पॉसंडी format specifier का यूज किया है इससे printf को क्या पता चलेगा z एक variable है और इसका data type int है अब simply output screen को रोग के रखने के लिए get ch function को call कर लेंगे बनकिया to number का addition save कीजिये और run करके testing कीजिये मैंने f2 बटन को प्रेश किया यहाँ पे save करूँगा add.c के नाम से पहले code को translate करने के लिए compiler को चलाऊँगा ओके translate हो गया run करने के लिए control plus f9 बटन को प्रेश करूँगा आप देखो 16 प्रिंट हो गया ओके keyboard से ESC बटन प्रेश करूँगा ताकि output screen remove हो जाए अगर आपको subtraction करनी है तो आप यहाँ पे subtraction का चितर देश सकते हो अगर multiplication करनी है तो आप multiplication का चितर देश सकते हो अगर divide करनी है तो आप divide का चितर देश सकते हो ओके मैं इसे पहले जैसा रहने देता हूँ मैं चाहता हूँ answer जो Z के द्वारा print हो रहा है उससे पहले कोई text भी print करूँ तो simply मैं format specified वाले dual quote के अंदर ही write करूँगा your answer is फिर space देदूँगा तो आप देखो your answer is ऐसे ही print होगा बस %D की जगा आपका Z का value print होगा simply मैं इसे run करता हूँ Ctrl F9 बटन प्रेस करके print होगया skip बटन दबाऊंगा तो remove हो जाएगा so dual quote के अंदर आप जो भी data write करोगे वो word के रूप में print हो जाएगा लेकिन अगर आपने %D लिखा है तो इसका मतलब इसके बाद कोई variable है यहाँ एक variable होगा तो एक format specified आपको use करना होगा अगर दो variable होगा तो यहाँ आपको दो format specified यूज करना होगा बस ध्यान रखियेगा variable से पहले ही dual quote के अंदर आपका format specified use होगा ओके dear students किसी भी language को perfectly complete करने के लिए आप हमारे online software engineering course को जोईन कर सकते हैं description में link मिलेगा या आप हमें call कर सकते हैं या आप हमारे website पे visit कर सकते हैं web institute की वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद आप हमारे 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 आप ह